कि देखिए यह बंसी है बंसी का निसान देखिए और इसी में लिखावत है दो अच्छरों में देखिए हिंदी वर्णमाला का प्रतमक्षक कर देखिए यह अपने आप लिखा हुआ है इसके बाद नीचे पाई देखो किस्ट दिख रहा है हो गया यह देखो ठल लिखा आपको प्राक्रिक पुरी ब्रीच और आसी को उसमें देखने को नहीं मिलेगा कहीं भी आप जाएंगे थोड़े में आपको दर्सन होगा लेकिन दूर तक पूरी ब्रीच और आसी में आपको सिलाओं की दर्सन नहीं होगे किड़ा इस तले कामबन के नाम से जाना जाता है जहां कामा में चरन पाहडी नाम का इस्तान है जो काफी बिख्यात है जहां दूर दूर से लोग दर्सन करने आते हैं मैं कैमरा में से काऊँगा कि यह चरन पाहडी मंदिर है जहां बगवान स्री कृष्ण के चरन चिन मौजूद है और यह चरन चिन यहां दर्सक दर्सन करने आते हैं पूजा आर्षना करते हैं अपनी मन्नते मांगते हैं काफी लंबे समय से भगवान स्री कृष्ण के पदचिन यहां मौजूद है और पूरवजों की माने तो यह भगवान स्री कृष्ण ने जब यहां बासुरी बजाई थी तब से यह फत्तर पेगल गए थे और इस पर भगवान स्री कृष्ण के पदचिन हैं आप देख सकते हो भगवान स्री कृष्ण के पदचन साप साप दिखाई दे रहे हैं एक एडिय एक पूरा पंजा है अब यहां तक तो सभी लोग आते हैं और सभी ने यहां के दर्शन किये हैं यहां से आगे का नजारा साइद कुछ ही लोगों को पता है कि यहां से आगे 56 कटोरा है भगव वालों के साथ बैटकर वो बोजन करते थे वह इस्तान भी है मुझूद है लेकिन उस इस्तान के लिए जाने का रास्ता आपको दिखाते हैं किस तरीके से वहां जाने का रास्ता है यह है वहां का रास्ता है आपको दिखाते हैं पाड़ों में चलकर किस तरीके से वहां जा जानकारी है या वो जाते हैं जिने जानकारी मिलती है नए लोग बताते है यह कटिली जाडिया हैं कांटे हैं जाने के लिए नंगए पेर पहुंचनाः देखो मंदर supporting पाडली पेर चुगगा घर बनाया हुआ है जेंट्स ग्रोप आप कामबन के द्वारा यह चुगगा घर बनाया गया है यहां दर्शन करने के लिए लोग जब आते हैं तो यहां पंचियों के लिए चुगगा भी डालते हैं और गर्मी का मोसम आ गया है पंचियों के लिए पानी की भी यहां बिवस्ता है परियाप्त मात्रा में यहां चुगगा लोग डालने आते हैं पानी भी यहां मंदर कमेटी द्वारा भरा जाता है और जो दर्षनार्थी यहां आते हैं दर्सन करने के साथ साथ वह यहां पानी भी बढ़ते हैं जिससे गर्मी के मुसम में पंचीयों को पानी और चुग्गे की कोई समश्या उत्पन ना हो यह आपको रास्ता दिखाते हैं अभी काफी चलना बाकी है आगे आपको ऐसा ही रास्ता है चपन कटोरा दिखाएंगे ज जो चपन कटोरा मौजूद हैं आज भी यह चरन पाहड़ी का पाहड़ है और इस पाहड़ पर भगवान स्री कृष्ण ग्वाल वालों के साथ आते थे गईया चराते थे और उनके साथ ही यहां बोजन करते थे और यह देखो इस पाहड़ का नजारा दिखाते हैं जब इत यह देखो कितने यहां आने के लिए रास्ता भी नहीं है पाहड़ों से चल कर जाना पड़ रहा है फत्तर हैं कंकर हैं काटे हैं उनके बीच में से यहां पहुच रहे हैं और यहां एक खुटिया भी बनी हुई है जहां एक सादू रहते हैं यह बहुत ही प्रसिदिस्थान है यहां के इतियास के बारे में यहां मौजूद जो लोग हैं उनसे जानेंगे वह बताएंगे यह जंडा दरसाता है कि यहां भगवान सरी कृष्ण ने भोजन किये थे जिनके चपन कटोरा साक्षातिया मौजूद हैं कुटिया में कुछ ग्रामीन बैठे हुए हैं कि घर्मी पड़ रही है खडागे की घर्मी में किस तरीके से वह इस पहड के उपर ब्राजमान हैं यहां देखते हैं यहां कुछ भी आपको पानी की विवस्ता या कैसी भी कोई विवस्ता नहीं है यहां मात्मा है इन से जानना चाहेंगे महाराज यह कौन सा इस्थान है यहां पर देखिए किस बल्राम के कटोरे बने हुए चपन कटोरे हैं सब प्राक्रतिक चीज है बाबा एक मिनट मैं जूते उतार देता हूं बाबा क्या क्या है बताओ बाबा देखिए यह किस बल्राम के कटोरे हो गए है दो देखिए पूरे बने हुए आपको यह देख रहे होंगे यह कृष्ण के और यह बल्राम के दो कटोरे आपको दीख रहे होंगे मैं नजदीक से काहूँ दोनों कटोरों को और यह देखो देखो बाबक क्या है देखिए यह बंसी है बंसी का निसान देखिए और इसी में लिखावत है दो चरों में देखिए हिंदी वड़माला का प्रत्तमक्षक कर कर देखिए अपने आप लिखा हुआ है इसके बाद नीचे पाई देखो क्रिस्टे दिख रहा है हो गया यह देखो ठल है आगे पाई क्रिस्टे ठाकूर दो चरों में सौटकट नाम दिखा हुआ है पतक्ष प्रमाड यह देखिए पत्तर की सिलाओं में अपने आप यहां पर आपको देखने को मिल रहा है फिर देखिए लटिया की निचे देखिए देखिए बने हुए है इधर देखिए इखिए इनरी का भाग हो गया पीषे देखिए लटाओ बहुं आपको समझ में ऐएगा हाँ aan कसा इहां पर रवना हुगा है फिर आए इस पत्तर में देखिए पांचों अगुलियों गवत्त निसान है सबदेखिए देखिए इस में आन्डिकायन अगोऑ पीछे का बड़ आपको आफ़के पंजे दिखा रहे हैं थोड़ा कटीला रास्ता है नंगे पैड जाना मुश्खिल हो रहा है कंटे चोब रहे हैं पैरों में लेकिन आपको पूरे इंगुरिया अपने आप पूरे पैप सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब पेखीए मैं देहें गुली मैं है मुख्या है ठाकु जी पिर आए ये बच्या की खुर भी दिखाएंगे यहां गाये की बच्या के खुर है जो बावा की यह खुरी क्या जी बना हुगा है सामा की अपने आप इसमें देखी रिकार्डिंग करें लीजे लिए लुग आप इस खुटिया में ब्राजमान हैं आप यहीं तपश्या करते हैं और साक्षात जो बल्राम जी और स्री कृष्ण जी ने यहां पदिचिन हैं उनके और ग्वाल वालों के साथ यहां भोजन करते थे इसका आपने पूरा बिस्तार पूर्वक यहां दिखाया है पूरा इसके बारे में कुछ दर्सकों को बताएं देखे यहां तो आज से 15-16 साल पहले जो है कि हमारा गुर्वक अस्थाने बिच्वरासी में केदारनास पढ़ जाता है केदारनास है तो वहां से परिक्रमा करते थे तो हमको जो है भगवान के जो है कि लिलाओं का बहुत चसका था जो है कि उनकी लिलाओं के लिडास थली देखने का भागवान कहां पर गवचरा है कैसे क्या किये हैं तो खोज थे खोजता हम यहां तक आए जब देखे तो पहले जो है कि हमको भी लगा चलो के पहारी कई जगा रचुकी लेकिन हमको वो सांती नहीं मिला फिर हम यहां पर आए जब तो एककटोरी देखकर के पूरा हम को जो है कि आभास हो गया फिर यहीं पर जो है कि पत्थर तोल तोड करके धुना बनाए यहीं पर तंबु लगाए फिर कई बात तंबु खड़ गए बजरी सिमेंट इट भी गिर गया तो लागडाउन लग गया तो मोर चुगा घर बन गया उसके बाद में फिर इट गिरा है अब देखो ठाकुर जी कृपा हो जाए तो यहां कुछ बन जाए तो अच्छा है क्योंकि ऐसा स्थान आपको प्राक्तिक पूरे बिच और आसी को सुविदा नहीं है आप यहां बोजन कहां से प्राप्त करते हो पानी कहां से लाते हो किस तरीके से सारी विवस्ता होती है यह तो सब अगल बगल से कर लेते हैं नीचे गाउं है गाउं में चले जाते हैं गाउं से अपना काम चल जाता है फिर यहां जो जगत भगत आते है उनके माध्यम से हमारा आकास वृत्ति से चल रहा है हमारा काम और कोई किसी से लेना देना नहीं बस ठाकु जी के अपने यहीं पर पड़े हैं बस यहीं इचा है कि यहां ठाकु जी का कुछ बन जाता है यह अस्थान देख करके देखिए कि आइसा लिखावट पूरे जो है बिश्च और आसी कोस में आपको नहीं मिलेगा जैसा कि यहां पर है अवे देखिए पूरे चारों तरफ इस तारे में देखिए का इसा अस्थान है यहां पर अगर साधा कुछ बन जाए तो यहां जैसा तो रमली का ही अस्थान ही नहीं मिलेगा माराज जी नाम क्या है आपका गौरी संकर की नाम से यहां सब जानते हैं यह थे गौरी संकर माराज जिनों ने बताया कि यहां बगवान स्रीकृष्ण के सारे पदशिन मौजूद हैं ऐसा इस्थान ब्रच शेतर में कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा लेकिन यह दुड़ मौजूद हैं कुछ ग्रामीन लोग मौजूद हैं उनसे हम जानना चाहेंगे इस स्थान के बारे में लोगों का क्या सही हो गए हैं और किस तरीके से जो भगवान सरी कृष्ण की केड़ा इस तालिया है जहां बल्राम जी ने और कृष्ण जी ने साक्षात यहां लीलाएं के दर्शन होए बड़ी प्यारी जिगे मैंसूस होई तो भगवान श्री किस्न की उससे हम यहां आने लगे सभी लोग यहां देख देख के यह सबका यह भाव है कि यहां कुछ बन जाए तो बहुत बड़ी महरवानी होगी सभी लोगों कि सभी लोग मिलके ही थोड़ा-थ यहां और भी गरामिट मौजूद है मुझे आपका क्या नाम है मंगतु राम जी इस जेगे के बारे में आप तो बुजुर्ग हैं आप तो पहले से जानते होंगे क्या इतियास है इसका यह सब्सक्राइब बलराम ने कृष्णि भगमान है दूद पीओ और बांसरी के मतचेनवी बने होएं और असलन नकल नहीं है यहां पन भगत लोग कम चेत्रे महातमा रहते हैं पिछारे यह जो बताया है उसमें उन्होंने इस पश्ट तोर पर कहा है कि यहां पास में ही आपको दिखाया अभी हमने के चरन पाहडी मंदिर है जहां भगवान स्री कृष्ण के पदिचिन मौजूद हैं और वहां ट्रस्ट द्वारा कारे कराई जा रहे हैं और वहां दूर दूर से द इसान मौजूद हैं उनके हाथ के पंज़े मौजूद हैं पेर के पंज़े मौजूद हैं और यह साक्षात हैं सबी लोग बनाते बताते हैं कि यह कोई बनावती नहीं है लेकिन यहां किसी का दिहान नहीं गया है ना यहां सरकार का दिहान गया है ना यहां इस्थानिय लोगों का दिहान गया है क्योंकि यहां आने के लिए कोई रास्ता नहीं है यहां कोई विवस्ता नहीं है इसलिए यहां सभी लोगों से अपील है कि यहां आएं यहां के दर्सन करें और यहां सयोग करें प्रसासन से मांग करें प्रसासन यहां का रास्ता बनवाए और यहां जो भगवान स्री कृष्ण की इस्तान पर मौजूद हैं कटोरा चपपन कटोरा मौजूद हैं उनकी बांसरी मौजूद हैं इनके रख रखाब के लिए बाकाइदा हैं निर्मान की जरूरत है आवसकता है यही आमजन से अपील है